हेलो बच्चों, Gurukul class 10th में आपका स्वागत है। आज हम लोग Class 10 के Science का chemistry में चैप्टर 4 कार्बन और उसके यौगिक, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड पढ़ने वाले हैं। यह चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से और बहुत ही आसान है, ठीक है। और इस चैप्टर के अंतर्गत जितने भी टॉपिक हैं उस टॉपिक को हम लोग वन बाय वन करके पढ़ेंगे और इसके अंतर्गत जो भी टॉपिक आएगा उसको बहुत ही आसान तरीका से आपको हम समझाएंगे। ऐसा आसान तरीका जो अभी तक आप समझे नहीं होंगे या जिनको चैप्टर यह समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए तो यह वीडियो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए हम लोग इसके अंतर्गत जो है शुरू करते हैं कार्बन, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है कार्बन। तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा परिचय के रूप में, इंट्रोडक्शन के रूप में कार्बन क्या होता है थोड़ा सा समझ लेते हैं और उसके बाद इसके सभी तरह के यौगिकों के बारे में भी और इसके अंतर्गत होने वाले जो घटनाएं हैं उन सभी घटनाओं के बारे में हम लोग जानेंगे। तो आइए, टॉपिक है कार्बन। तो कार्बन क्या होता है इसको हम लोग समझ लेते हैं। तो कार्बन एक सार्वभौमिक तत्व है। सार्वभौमिक क्यों कहा गया है? क्योंकि यह सभी जगह मौजूद रहता है। कार्बन या कार्बन से संबंधित जो भी यौगिक होंगे वह सभी जगह मौजूद रहते हैं, ठीक है। और कार्बन का संकेत क्या है? सी है। अब होता है कि सार्वभौमिक क्यों कहा गया है, तो इसका बहुत से कारण है कि हम लोग जानते हैं कि प्रकृति में कार्बन एक जो है यौगिक, व्यापक यौगिक के रूप में मौजूद रहता है। और अभी तक हमको पता है कि जितने भी तत्व हैं, अभी तक तो 118 तत्वों की खोज हो चुका है और 118 जो तत्व हैं वह 118 तत्वों में से सबसे अधिक जो होता है कार्बन से बने हुए यौगिक होते हैं। हम इसके आगे पढ़ेंगे कि कार्बन के सबसे अधिक यौगिक क्यों हैं या कार्बन सबसे अधिक संख्या में यौगिकों का निर्माण क्यों करता है, यह हम लोग आगे तुरंत कुछ अगला टॉपिक में पढ़ेंगे। तो हम लोग जानते हैं कि अभी तक कार्बन के कुल यौगिकों की जो संख्या है वह 5 लाख से अधिक है, ठीक है। और अन्य तत्व जो हैं कार्बन के अलावा और भी जो दूसरे तत्व हैं उनके यौगिकों की संख्या जो है लगभग 50,000 के करीब है। तो यह जो 5 लाख से अधिक रहने का रीजन क्या है, तो इसका रीजन भी हम लोग आगे जाके समझ जाएंगे। तो आइए इसमें हम लोग समझिए, कार्बन है, इसका संकेत सी है। कार्बन की परमाणु संख्या हम लोग जानते हैं कि 6 होता है। कार्बन की परमाणु संख्या कितना है? 6 है। और कार्बन का द्रव्यमान संख्या कितना है? द्रव्यमान संख्या 12 है, ठीक है। द्रव्यमान संख्या कितना है? 12 है, इसलिए सी सिक्स ट्वेल्व भी रहता है। और इसका एक समस्थानिक भी है सी सिक्स चौदह भी है, ठीक है, बारह की जगह चौदह, तो ये समस्थानिक है। तो समस्थानिक के बारे में अभी हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। तो कार्बन की परमाणु संख्या सिक्स होता है और द्रव्यमान संख्या बारह होता है, ठीक है। और न्यूट्रॉन संख्या कितना होगा, तो बारह में से छः घटा दीजिएगा तो न्यूट्रॉन संख्या भी छः हो जाएगा। अब है कि कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है परमाणु संख्या इलेक्ट्रॉन संख्या पर निकलता है, क्योंकि प्रोटॉन संख्या, इलेक्ट्रॉन संख्या, परमाणु संख्या तीनों बराबर होते हैं। और बराबर होने के चलते इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है सिक्स पर ही बनेगा। तो सिक्स के अनुसार क्या होगा, पहला कक्षा में जानते हैं कि दो होता है और अगला कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो टू और फोर आपका ही हो गया आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इसकी बाहरी कक्षा में देख लीजिए कि चार इलेक्ट्रॉन है, बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार है, इसलिए बाहरी का बाह्यतम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब है आपको कि संयोजी इलेक्ट्रॉन क्या होता है, तो बाहरी कक्षा में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में जो बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होता है उसी को संयोजी इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। इसके अंदर जो होता है इलेक्ट्रॉन उसको कोर इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। तो इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कितना है आपका, चार है, इसलिए भी चार हो गया। अब संयोजकता क्या होता है, तो संयोजकता निकालने का रूल है कि आपको एक दो तीन रहेगा तो उसकी संयोजकता सेम रह जाता है, मतलब वही रह जाएगा। लेकिन चार पाँच छः सात आठ रहे तो उसकी संयोजकता निकालने के लिए है कि आठ में से उसको घटा दीजिए और घटाने का जब बाद जो बचेगा वही उसकी संयोजकता मतलब वैलेंसी हो जाएगा। इसलिए संयोजकता का मतलब क्या हुआ, वैलेंसी, ठीक है। तो इसकी भी वैलेंसी कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो यह कार्बन की संयोजकता वैलेंसी फोर हो गया। अब कार्बन जो होता है बंधन कैसा बनाता है, तो कार्बन जो है जो बंधन बनाता है बॉन्ड, बंधन मतलब बॉन्ड, तो कार्बन जो बॉन्ड बनाता है वह सहसंयोजी बंधन बनाता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनाता है। कार्बन की अपरूपता एलोट्रॉपी, एलोट्रॉपी क्या होता है, अपरूपता, इसको समझ लेते हैं। कार्बन के तो अपरूप जानते हैं कि मेन रूप से ग्रेफाइट और हीरा का बारे में आपका किताब में जिक्र है, लेकिन सबसे पहले अपरूपता क्या होता है इसको समझ लेते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि कुछ तत्व जो होता है विभिन्न रूपों में रहने का गुण पाया जाता है, बहुत से रूपों में पाया जाता है, एक ही तत्व है लेकिन बहुत से रूपों में और बहुत से नामों से पाया जाता है, ठीक है। और इन विभिन्न रूपों के भौतिक और कुछ रासायनिक गुण में क्या होता है, अंतर पाया जाता है, तो इसी गुण को अपरूपता कहा जाता है। और ऐसे जो तत्व होते हैं उसको अपरूप एलोट्रोपिक फॉर्म कहा जाता है। तो हम लोग कार्बन की अपरूपता के बारे में पढ़ रहे हैं। तो कार्बन भी जो है वह दो तरह के रूपों में पाया जाता है, एक है रवादार या रवेदार भी कह सकते हैं और दूसरा है बेरवेदार। तो रवादार में कौन होता है, कौन कार्बन, तो रवादार में या रवेदार में ग्रेफाइट और हीरा होता है और बेरवेदार में पत्थर, कोयला, चारकोल और काजल होते हैं। तो यह कार्बन का इंट्रोडक्शन था। यह आपका सिलेबस का शुरुआत समझने के लिए ऐसी ज़रूरत था, लेकिन अब जो है परीक्षा के दृष्टिकोण से सब महत्वपूर्ण है। तो चलिए इसके अगला टॉपिक क्या है समझते हैं। अगला टॉपिक है सहसंयोजी बंधन, कोवेलेंट बॉन्ड। तो कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है और कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड ही क्यों बनाता है, इसका रीजन इसके बाद समझ लेंगे। पहले सहसंयोजी बंधन क्या होता है इसका पहले हम लोग परिभाषा समझ लेते हैं। तो सहसंयोजी, देखिए बंधन दो प्रकार का होता है, यह CBSE के कोर्स में नहीं है, है ना। यह जो है कोर्स, यह जो है वो आईसीएसई बोर्ड में है कि बंधन क्या है, केमिकल बॉन्डिंग, ठीक है। तो वहाँ पर केमिकल जो बॉन्डिंग होता है, रासायनिक बंधन दो तरह का होता है, एक आयनिक बंधन और एगो सहसंयोजी बंधन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको इस चैप्टर में सहसंयोजी बंधन के बारे में ही जानना है। आयनिक बंधन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होता है, ट्रांसफर होता है। और सहसंयोजी बंधन में इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, साझा होता है, साझेदारी के फलस्वरूप, शेयरिंग के फलस्वरूप बंधन बनता है। तो सहसंयोजी बंधन का हम लोग परिभाषा समझ लेते हैं कि दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के एक युग्म की साझेदारी के द्वारा बनने वाले आबंधन को सहसंयोजी आबंधन या कोवेलेंट बॉन्ड कहा जाता है। अब क्या होता है कि इलेक्ट्रॉनों के साझा जो होता है, कभी एक होता है, कभी दो को इलेक्ट्रॉन का साझा होता है, कभी तीन इलेक्ट्रॉन का साझा होता है। तो इसके अनुसार सहसंयोजी बंधन जो है तीन प्रकार का हो जाता है, ठीक है, जिसमें से पहला है एकल बंधन, सिंगल बॉन्ड, ठीक है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है, यह पहला प्रकार है। तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन का एक जोड़ा एक युग्म का साझा होता हो। तो देखिए हम लोग हाइड्रोजन जानते हैं कि हाइड्रोजन है, और हाइड्रोजन का जानते हैं कि इसकी परमाणु संख्या एक होता है और एक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से करेंगे तो एक ही होगा, मतलब इसके बाहरी कक्षा में, हाइड्रोजन के बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, इसलिए बाहर में एक इलेक्ट्रॉन हो गया। और इसको माने अक्रिय गैस जैसी संरचना प्राप्त करने के लिए, नोबल गैस जैसा स्ट्रक्चर प्राप्त करने के लिए इसका नियरेस्ट में हीलियम होता है, और हीलियम के बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए यह हाइड्रोजन क्या करता है कि दूसरा हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन का क्या कर लेता है, साझा कर लेता है, एक इलेक्ट्रॉन इससे ले लेता है और एक इलेक्ट्रॉन लेकर के यह हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन हो जाता है। यह भी हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन इससे भी ले लेता है, मतलब आपस में दोनों क्या करते हैं, साझा करते हैं, साझा कर करके कोवेलेंट बॉन्ड बना लेते हैं और इस तरह से एच टू का निर्माण हो जाता है। तो दोनों हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड का सिंगल, एक इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है, इसलिए इसके बीच सिंगल बॉन्ड पाया जाता है।
उसी तरह से क्लोरीन देख लीजिएगा, तो क्लोरीन हम लोग जानते हैं कि क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, माने क्लोरीन का परमाणु संख्या सेवन होता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात होता है। तो इसकी बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन है। यह अपना अष्टक पूरा करने के लिए क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन कहूँ से लेगा और एक इलेक्ट्रॉन लेने के बाद इसका अपना अष्टक पूरा हो जाएगा नियोन, ठीक है, आर्गन की तरह यह अपना स्थायी स्ट्रक्चर बना कर लेगा, अक्रिय गैस जैसी संरचना प्राप्त कर लेगा। तो इसको अक्रिय गैस संरचना प्राप्त करने के लिए इसको सात के एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना पड़ेगा, मतलब एक इलेक्ट्रॉन किसी से साझा करना पड़ेगा। तो क्या करता है क्लोरीन, क्लोरीन जो अणु है वो क्लोरीन अणु के निर्माण में क्लोरीन के बाहरी कक्षा में देखिए हम सात इलेक्ट्रॉन दिखा दिए हैं, ये भी क्लोरीन के बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन है और ये दोनों क्या है, क्लोरीन सात जो है आठ होने के लिए क्या करता है, इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है और ले करके यह अपना अष्टक पूरा कर लेता है। उसी तरह से यह भी क्लोरीन जो इससे एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया है, इससे भी एक इलेक्ट्रॉन यह ले लेता है और लेने के बाद इसका भी अष्टक जो है कंप्लीट हो जाता है और इस तरह से क्लोरीन अणु का निर्माण हो जाता है। तो यहाँ भी क्लोरीन के बीच में क्या है, एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है, इसलिए दोनों के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। तो यह सिंगल बॉन्ड एकल सहसंयोजी बंधन का एग्जाम्पल था। दूसरा बात जाइए ऑक्सीजन के बारे में। ऑक्सीजन का जानते हैं कि ऑक्सीजन की परमाणु संख्या क्या होता है, आठ होता है, इसलिए दो और छः जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है, इसको अपना कंप्लीट अष्टक होने के लिए क्या चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तब यह आठ अष्टक इसका पूरा हो जाएगा। अक्रिय गैस जैसी संरचना जो नियोन है उसके जैसा होगा। दो और आठ दस, दस किसका होता है, नियोन का होता है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा। तो हम लोग जानते हैं कि ऑक्सीजन के बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन होता है, तो छः इलेक्ट्रॉन दिखा दिए हैं। तो ऑक्सीजन अणु का निर्माण कैसे होता है, यहाँ पर भी दूसरा ऑक्सीजन में भी हम छः दिखा दिए हैं। अब क्या करेगा कि छः है और इससे आठ होने के लिए ये अपना अष्टक पूरा करने के लिए इससे दो इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा। तो इसके पास छः और इसका दो गो और ले लेगा और इस तरह से इसका अपना अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। और उसी तरह से फिर यह भी ऑक्सीजन जो है इसको जो दो गो दिया था इससे भी यह भी इससे दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा और यह भी अपना अष्टक जो है पूरा कर लेगा और इस तरह से ऑक्सीजन अणु का निर्माण होगा। तो यह ऑक्सीजन के बीच में क्या है, दो इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है, इसलिए यहाँ पर क्या है, डबल बॉन्ड बन रहा है। दो इलेक्ट्रॉन का साझा हो रहा है, इसलिए दोनों ऑक्सीजन के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड का निर्माण हो रहा है, इसलिए यह जो है डबल कोवेलेंट बॉन्ड का एग्जाम्पल हो गया। जब त्रिआबंधन मतलब जब क्या है, तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा हो, दोहरा में क्या था, दो इलेक्ट्रॉनों का साझा के फलस्वरूप जो बंधन बनता था दोहरा, सहसंयोजी बंधन था। त्रिआबंधन का मतलब है कि तीन इलेक्ट्रॉनों का, तीन जोड़ा इलेक्ट्रॉनों का क्या होना चाहिए, साझा होना चाहिए, तीन तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा होना चाहिए। तो उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन के जानते हैं बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और पाँच हो गया, इसलिए इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए क्या इलेक्ट्रॉन चाहिए, तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, और तब इसका आठ हो जाएगा। और इस तरह से अपने न, नि, जो निकट जो है अक्रिय गैस नियोन उसके जैसा संरचना प्राप्त हो जाएगा। तो हम लोग जानते हैं कि इसके बाहरी कक्षा में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यह पाँच इलेक्ट्रॉन हम लोग दिखा दिए। और दूसरा नाइट्रोजन में भी हम लोग पाँच इलेक्ट्रॉन दिखा दिए, क्योंकि नाइट्रोजन के बीच हम लोग साझा कर रहे हैं, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच। तो यहाँ क्या करता है कि नाइट्रोजन पाँच है, इसको आठ होने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो तीन इलेक्ट्रॉन जो है बगल वाला जो नाइट्रोजन है उससे ले लेता है। यह भी नाइट्रोजन के पास पाँच है, यह भी अपना अष्टक पूरा करने के लिए इससे दो इलेक्ट्रॉन तीन इलेक्ट्रॉन ले लेता है, और इस तरह से इसका भी अष्टक पूरा हो जाता है। और इस तरह से यह नाइट्रोजन अणु का निर्माण हो जाता है। इस तरह से नाइट्रोजन और दोनों नाइट्रोजन के बीच में क्या है, ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। ठीक है, तो यह आपका सहसंयोजी बंधन क्या होता है, इसका भी एग्जाम्पल हम लोग समझ गए। अगला टॉपिक है कार्बन में आबंधन। तो कार्बन जो बंधन बनाता है वह सहसंयोजी आबंधन ही क्यों बनाता है, इसी के बारे में हम लोग समझेंगे कि कार्बन में जो आबंधन होता है वह सहसंयोजी आबंधन क्यों होता है या आयनिक बंधन क्यों नहीं बनाता है। इसका दो रीजन है, चलिए उस दोनों रीजन को हम लोग समझते हैं। तो कार्बन में bonding in carbon covalent bond क्यों होता है, इसका रीजन समझे। हम लोग जानते हैं कि परमाणु का यह नाभिक है और नाभिक के चारों तरफ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। ठीक है, परमाणु गोलाकार होता है, जानते हैं। तो परमाणु के नाभिक में इसमें कार्बन के जानते हैं कि कार्बन के बारे में पढ़ चुके हैं, कार्बन की परमाणु संख्या छः होता है, तो इसमें प्रोटॉन भी छः होंगे, न्यूट्रॉन भी छः होंगे, और इसके बाहर में घूम रहे जो इलेक्ट्रॉन है उनकी भी संख्या छः होगा। अब है कि इसको अष्टक पूरा करने के लिए छः है तो छः को के लिए क्या होगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और चार है, तो इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए या तो चार इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना होगा या चार इलेक्ट्रॉन को त्याग करना होगा, यही दोनों में से कोई एगो रीजन हो सकता है आयनिक बंधन बनाने के लिए। ठीक है, तो अब चलिए इसका रीजन, रीजन हम लोग जानते हैं कि आयनिक बंधन क्यों नहीं बनाता है, सहसंयोजी बंधन क्यों बनाता है। तो चलिए देखिए इसका रीजन है। पहला, मान लीजिए कि कार्बन जो है या कार्बन छः इलेक्ट्रॉन का मान लीजिए कि यह ग्रहण कर ले, चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेता, अष्टक पूरा करना है तो बाहर में चार है, चार गो इलेक्ट्रॉन और ले लिया, तो अब कितना हो जाएगा इसके पास कार्बन, आठ हो जाएगा। कार्बन की संख्या कितना हो जाएगा, आठ होगा। मतलब दो और आठ ऐसी संरचना अक्रिय गैस जैसी, दो और आठ किसका, दस किसका है, नियोन का है। तो नियोन जैसा अपने निकटतम अक्रिय गैस जैसा संरचना प्राप्त करने के लिए, अष्टक प्राप्त करने के लिए यह कार्बन को कितना इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना पड़ेगा? चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना पड़ेगा। और चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके कार्बन ऋणायन सी फोर माइनस जो है कार्बन ऋणायन बन जाएगा। लेकिन जब कार्बन ऋणायन बनेगा तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना हो जाएगा? अब इसके पास दस हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना हो जाएगा? दो और आठ, दस हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या दस हो चुका है और प्रोटॉन की संख्या छः हो गया है। और हम लोग जानते हैं कि इसका परमाणु का आकार क्या होता है? बहुत ही छोटा होता है। और परमाणु का आकार जब बहुत छोटा होता है तो उसके चलते क्या यहाँ परेशानी होगा से समझ लीजिए कि कार्बन परमाणु जो है बाहर से चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके जब अक्रिय गैस जैसी संरचना प्राप्त कर सकता है तो उस स्थिति में यह ऐसा प्राप्त करने में यह सक्षम नहीं होता है। नहीं होने का रीजन में यहाँ एक और है, समझ लीजिए कि छः प्रोटॉन वाले नाभिक के लिए दस इलेक्ट्रॉन अर्थात चार अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन धारण करना इसके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसीलिए यह इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण न करके साझा करता है। दूसरा रीजन देख लीजिए कि मान लीजिए कि यह ग्रहण न करके यह क्या करता, ठीक है, यह ग्रहण न करके यह इसके अंदर प्रोटॉन है, दूसरा रीजन समझ रहे हैं, तो इसके अंदर छः है, ये भी छः है, और इलेक्ट्रॉन भी इसके चारों तरफ कितने घूम रहे हैं, छः है। मान के चलिए कि यह ग्रहण न करके त्याग कर देता, तब क्या होता है स्थिति? तो त्याग करने में रीजन समझ लीजिए कि कार्बन यदि मान लीजिए कि यह त्याग करता दो और चार, तो यह दो इलेक्ट्रॉन, ये चार इलेक्ट्रॉन का ये त्याग कर दिया, ठीक है, तो क्या होगा, अब इसके पास इलेक्ट्रॉन कितना बच जाएंगे, दो बच जाएंगे, और प्रोटॉन कितना रह जाएगा, छः रह जाएगा। तो परमाणु का आकार जानते हैं कि बहुत छोटा है, और छोटा होकर के दो इलेक्ट्रॉन वाले छः प्रोटॉन को संभालना संभव नहीं होगा, दोनों के बीच में बैलेंस नहीं बनेगा, तो इसलिए भी जो है यहाँ इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण न हो पाता है, माने साझा होने का कारण है। तो इसका मेन रीजन हुआ कि परमाणु का आकार बहुत छोटा होता है और इसकी बाहरी कक्षा के जो इलेक्ट्रॉन है नाभिक के साथ मजबूती के साथ बंधे रहते हैं, इसलिए जो है कार्बन का परमाणु जो है अपनी बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन का त्याग नहीं करता है। चार इलेक्ट्रॉन का त्याग करके यह ऐसा हो जाएगा सी फोर प्लस ए आयन बन जाएगा, लेकिन इसको त्याग करने के लिए क्या है, अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और उतना ऊर्जा जो है इस, इस परमाणु के पास, कार्बन के पास होता नहीं है, इसलिए भी जो है यह इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण भी नहीं कर पाता है, केवल इसको साझा ही अगला के साथ साझा करके ही बंधन बनाना पड़ जाता है। तो यही दो गो रीजन है जिस रीजन को हम लोग यहाँ लिख दिए हैं कि कार्बन चार इलेक्ट्रॉन खोकर सी प्लस धनायन बना सकता है, लेकिन चार इलेक्ट्रॉनों को खोकर छः प्रोटॉन वाले नाभिक में केवल दो इलेक्ट्रॉनों का कार्बन धनायन बनाने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी, जो संभव नहीं है। तो चलिए ये भी टॉपिक कंप्लीट हो गया, अगला टॉपिक समझिए।
कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति, अगला टॉपिक है कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति, मतलब वर्सटाइल नेचर ऑफ कार्बन। तो कार्बन जो है ऐसा नेचर क्यों रखता है और जिसके चलते जो है यह कार्बन सबसे अधिक मात्रा में यौगिकों का निर्माण क्यों करता है, तो उसी का हम लोग रीजन इस टॉपिक के अंतर्गत जानेंगे। तो कार्बन यौगिकों की विशाल संख्या दिखाई देने का कारण क्या है कि कार्बन जो है अभी बताया कि पाँच लाख से अधिक यौगिक जो है कार्बन के होते हैं, बाकी तत्वों के यौगिक जो है पचास हज़ार से ही से कमे हैं। तो ऐसा क्या कारण है? तो पहला रीजन है कि कार्बन के अनेक परमाणु सहसंयोजी बंधन द्वारा परस्पर जुड़कर एक सीधी शाखित और बंद श्रृंखला का निर्माण करते हैं और इसे श्रृंखलन या कैटेनेशन कहते हैं। क्या कहना चाहता है? कहता है कि कार्बन जो है सीधा इस तरह का स्ट्रेट भी ब्रांच बना देता है, ठीक है। और दूसरा, कार्बन जो है जुड़ करके ऐसा शाखित ब्रांच वाला भी श्रृंखला बना देता है। तो यह केवल कार्बन में गुण है। इस तरह से भी देखिए ब्रांच वाला भी संरचना बना दे रहा है, ठीक है। और कार्बन जो है रिंग शेप भी संरचना इस तरह का भी बना दे रहा है कार्बन, ठीक है। तो बंद श्रृंखला भी बना देता है। इस तरह से आप बेंजीन का देखे होंगे, स्ट्रक्चर देखे होंगे, इस तरह से रहता है, ठीक है। तो यह भी क्या है, रिंग शेप है, अल्टरनेट जो है इसका बॉन्ड जब बनता है और सभी में हाइड्रोजन एकक लगा रहता है, ठीक है। तो इस तरह से बंद श्रृंखला का भी निर्माण करता है। तो ऐसा गुण जो है कार्बन ही केवल प्रदर्शित कर सकता है, तो इसके चलते भी इसकी संख्या अधिक है। तो एक आपका हो गया कि श्रृंखला मतलब स्ट्रेट भी, सीधा भी, ब्रांच भी और बंद श्रृंखला का निर्माण कर देता है, एक रीजन ही हो गया। दूसरा रीजन कहता है कि कार्बन विद्युत धनात्मक और विद्युत ऋणात्मक। विद्युत धनात्मक का मतलब हुआ कि कार्बन जो है हाइड्रोजन के साथ भी, ऑक्सीजन के साथ भी, नाइट्रोजन के साथ भी, सल्फर के साथ भी, फास्फोरस के साथ भी, ठीक है, बहुत तरह के एलिमेंटों के साथ जो है यह संयोग करके अनेक यौगिकों की संरचना कर सकता है, ठीक है। मतलब यह देखिए पॉजिटिव है, नेगेटिव है, तो इस तरह से पॉजिटिव नेगेटिव माने दोनों तरह के तत्वों से संयोग करके यौगिकों का निर्माण करता है। जैसे यह सी एच फोर, ठीक है, सी एच फोर, तो इसमें क्या है, कार्बन और हाइड्रोजन है, तो देखिए कार्बन और हाइड्रोजन के बीच बंधन है। इसमें सी एच ओ, इसमें कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ भी बंधन है। यह है आपका किसका, ये मिथाइल अल्कोहल का फार्मूला था, ये आपका ग्लूकोज का है, इसमें कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, देखिए इसमें भी इसकी है। यह क्या है, एनिलीन का फार्मूला है, कार्बन हाइड्रोजन नाइट्रोजन, देखिए यहाँ पर तीनों तरह का नाइट्रोजन के साथ भी है। तो यह कार्बन जो है सभी तरह के, बहुत तरह के तत्वों के साथ मिलकर के यौगिकों का निर्माण करता है, जो अन्य तत्वों में ऐसी विशेषता नहीं है। तो ये भी एक अधिक संख्या में यौगिक बनने का रीजन है। अगला है कार्बन की यौगिक जो है समावयवता।
गुण, आइसो समावयता मतलब आइसोमेरिज्म का गुण प्रदर्शित करता है, ठीक है। और आइसोमेरिज्म का गुण प्रदर्शित करने के चलते, तो आइसोमेरिज्म क्या होता है इसका टॉपिक आगे हम लोग पढ़ेंगे। आइसो शॉर्ट में यही हम बता दे रहे हैं कि आइसोमेरिज्म जिसका अनुसूत्र समान हो और संरचना सूत्र भिन्न हो, ऐसे को ही कहा जाता है समावयवता। तो समावयता के अंतर्गत जो है आपका, जैसे आपको अभी हम यहाँ ब्यूटेन का एग्जाम्पल दिए थे, तो ब्यूटेन का क्या है, सी फोर एच टेन है। तो यहाँ पर कार्बन देखिए चार गो है, तो चार गो कार्बन लगा दिए, और सभी कार्बन में क्या है, एक गो हाइड्रोजन, मतलब सब चारों तरफ बॉन्ड है, एक हाइड्रोजन लग गया। तो यह देखिए सीधा संरचना है और सी फोर एच टेन है, सी फोर एच टेन है, तो इसको कहा जाता है नॉर्मल ब्यूटेन कहा जाता है। लेकिन इसी कार्बन, चार गो कार्बन को हम तीन गो सीधा रख दिए और एगो या ऊपरे में हम ब्रांच दे दिए, तो इस स्थिति में भी कार्बन देखिए यहाँ ब्रांच भी बन गया, ठीक है। यहाँ पर भी इसका कार्बन के लिए चार गो हाइड बॉन्ड रहेगा, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ भी हाइड्रोजन, इसका भी तीन गो रहेगा हाइड्रोजन, ठीक है। यह सब कैसे संरचना बता है, तो इसका देखिए वही है सी फोर एच टेन, यहाँ भी सी फोर एच टेन है, लेकिन इसका नाम है आइसोब्यूटेन नाम है। क्या नाम है, आइसोब्यूटेन। तो इस तरह से देखिए अनुसूत्र समान है, संरचना सूत्र भिन्न भिन्न है, तो इसी को कहा जाता है समावयता, और ऐसे यौगिक को समावयी कहा जाता है, आइसोमर कहा जाता है। तो ऐसा गुण प्रदर्शित करने की क्षमता जो है कार्बन में होती है, इसलिए भी इसके अधिक संख्या में यौगिक मिलते हैं। तो यह आपका इसका तीन गो रीजन बता दिए जो इस चैप्टर का महत्वपूर्ण रीजन था। अगला जो आज इस अगला जो वीडियो बनेगा सेकंड इसका पार्ट, इस चैप्टर का सेकंड पार्ट, उस पार्ट में हम लोग हाइड्रो कार्बन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हाइड्रोकार्बन क्या है या कितने प्रकार के होते हैं, इनके सब के बारे में हम लोग उसमें जानेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।